स्वागत है बिहार की सभी आंगनवाड़ी बहनों का आज की इस नई वीडियो में बहनों हम बता दे कि बिहार आंगनवाड़ी सेवी का एवं आंगनवाड़ी साही का दोनों आंगनवाड़ी बहनों के लिए ICD विभाग दोरा जो बिहार सरकार्स हैं इनके दोबार एक official letter ICD से पत्र दे गया है जिसके अंतरगत अब मदान में कुछ नए changes किये गए हैं जिस कारण से अब जितने भी आंगनवड़ी बने होंगी उनको कुछ नए तरीके से मदाताओं के घर जाकर कुछ अनेक काम करने होंगे तो आईए जानते हैं कि कौन कौन से गतिविदी आपको मनानी होगी इस पत्र करने होगी और इसके साथी इसका चार्ट भी आपको अपने जिला अधिकाड़ी को देना होगा वीडियो बहुत ही महतोपूर्ण और इंफोर्मेटिव है तो इस वीडियो को अंतक देखें और इस वीडियो को देखने के साथ ही साथ आप इस वीडियो को सियर भी करें ताकि सभी आयंगनवरी बनों को जानकाड़ी मिल सके वीडियो को सुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को लाइक जगड़ें सान्थी कमेंट ज़र की जएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी सबसे पहले हम बता दे कि जो पत्र है जो ओफिसिय लेटर है या बिहार के जिले छपड़ा जिले यानि सारंध जिले से निकल के आ रही है जिसमें लोकसभा आम निर्वाचन जो आपका वोटिंग होने वाला है मद्दान होने वाला है उसके समन्ध में है यहां गरा पढ़ाएंगी तो दिया गया है कि लोकसभा आम निर्वाचन के आउसर पर अधिक से अधिक मद्दाताओं के सहानिभूत सुनिचित कर मद्दान प्रतिव और उनको प्रचाई उद्यस जिला के मद्दाताओं के घर जाकर उन्हें मद्दान देने के लिए आमंत प्रडित करना है कि आउट दे आप मद्दान करें इसके बाद दिया क्या है कि एतवत कर्ण में दिए गये पंचायत की जीविका देधी आसा एवं जो आंगनवाडी सेविका कर्मी द्वारा किया जाना है यह नहीं जुगतिवीदिया है या सिर्फ आंगनवाडी बहने नह यानि जो वोट देने वाले हैं उनको मद्दाताओ को आते हैं मद्दाताओ को मद्दान करने हैं तू आम अंत्रन करेंगे तथा दिये गए पत्र में आवसक सुचना की प्रविष्टी करकर गिरिस्वामी हस्ताक्षर प्राप्त करेंगे इवं पंचायत की अधिक नौडल पर ददिकारी को यहां पर स्वंप देंगे यहां पर इस वीडियो के बाद हम आपको पत्र दिखाएंगे जिसके अनुसारी आपको यहां पर जो गिरिस्वामी है जो घर के मालिक है उनका हस्ताक्षर लेना है उनके घर में कितने मद्दाता है अभी उनके घर में कितने प्रज प्रत्रिंग एवं द्यानिक प्रतिवादन है तू पंचायत वार नौडल पदाधिकार के पास प्रतिवेदन करेंगे नौडल पदाधिकारी द्वारा दवित्त होगा कि वार्डेर पतिदूद एवं कर्मियों के बीच समानुपती रुक्त रूपसे वार्ड में घरों का प्रतिवेदन कर्मियों को एक पत्र दिया जाएगा जिसको हम दिखा दे रहें लेकिन उससे पहले आप समझे लिए उसमें करना क्या होगा उस पत्र के अनुसारी आप सभी आइंगन बाड़ी बहर ने उस लाभारति घर या उस मद्दाता एक जाएंगी जो मद्दान दें प्रकार से आपको काम मिलेगा और इसके अंतरकात आपको करना ही है कि जिते ही मत दाता है जो वोट देने के लिए सक्ष्य में जिनके उम्र 18 से जाथा या 18 प्लस है तो यह सभी जो मत दाता होंगे उनको वोट देने के लिए जागरू करेंग या अंगन बड़ी बने इसके कौन कौन सी बातों को आपको भढ़ना है कौन कुंस गतिवी दिया है या कौन सवाल है जो आपको पूछना पड़ेंग यही है इस प्रकार आपको पत्र है दिय जाएगा जो यहां पर आप पर भी सकती है कि लोग सब्सक्रनेरवाचें द्वाचें 24 अन्हीं लोग सभए के इस प्रचा का जो पत्र है आपको होगा और यहाँ पे विधानसभा संख्या उपर दर्ज की जाएगी और आम अंतरन देने वाला का सक्षार नाम पदनाम यहाँ पर सूख किया जाएगा फिर देखिए यहाँ पर दिया गया है प्रखंड का नाम यानि जो भी प्रखंड का नाम होगे वह यहाँ पर लिखे जाएंगे वाड़िवा पंचायत लिखे जाएंगे ग्री स्वामी का नाम यानि जो ग्री स्वामी है उनका नाम होगा कुल मदताओ की संख्या यानि उनके पूरे फैमिली में कितने मदता है यानि कितने ऐसे लोग है जो वोट देने में सक्षम है तो इनकी संख्या पर भढ़नी होगी फिर इसके बाद दिया गया है कि वर्तमान में उपस्तित मादाताओ की संख्या यानि आपके गाउं में या आपके जहां रहती हैं आसपस तो ऐसा होता ही होगा कि कुछ ऐसे फैमिली होते हैं यानि आपके कुछ फैमिली मेंबर्स यहां पर नहीं रहते हैं वो कहीं और रहते हैं लेकिन उनका भी वोट में नाम जूरा होता है वो भी वोट दे सकते हैं लेकिन यहां पर एक और पुछा गया है कि वर्तमान में उपस्तित जो अभी वोट दे सकते हैं, उनकी उपस्तिती संके दर्ज करनी होगी, फिर यहाँ पर दिये गया है गिरी स्वामी के हस्ताक्षर यान घर के स्वामी होगे, जो घर के मालिक होगे, उनका जो हस्ताक्षर होगा, और तो यहाँ पर अभ्युक्ति भरनी है, यानि आप सभी को इसी प्रकार का जो पत्र है, मिलेगा, इसमें आपको काम करना होगा, जो डिटेल्स हों के दर्ज करना होगा, हालाकि यह तो डिटेल पत्र है, आपको यहाँ पर फिजिकल दे जाएगा, पेज दिया जाएगा, जिसको आपको हर घर में जाकर, आपको गिरी भरमन के दरन का आपको इसी प्रकार से इस वोट में यानि 24 के मद्दान में काम करना होगा और इसके साथ ही आप सभी आयंगनवाड़ी बहनों को आगे भी जनकाड़ी चाहिए तो आप हमें चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि हम आगे भी आप सभी को वोट से सम्मंदित, मद्दान सम दन्यवाद